कहा जाता है कि दूसरों की सेवा करना ही सबसे बड़ा धर्म है, दूसरों को मदद करना ही सबसे बड़ी इंसानियत है। और कोरोना संकट के दौरान कई युवा और कई समाज सेवी आगे आकर आए और समाज में ज़रूरतमंदों की मदद अभी भी कर रहे हैं। आज मैं इस परिचर्चा में आपको ऐसे शख्स से रूबरू करवाने वाला हूं जो लॉकडाउन चालू होने के बाद लगातार गरीबों और ज़रूरतमंदों की मदद कर रहे हैं, दिन रात दूसरों की मदद करने में व्यस्त हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज जो हमारे साथ परिचर्चा में मौजूद हैं नाथनगर के समाज सेवी विजय यादव जी, ये आपको बताएंगे कि किस तरीके से लगातार पिछले दो महीने से ये जन सेवा कर रहे हैं, निस्वार्थ भाव से इस कोरोना काल में लगे हुए हैं। सबसे पहले तो विजय यादव जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे, हमारे स्टूडियो में। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि समाज सेवा आप पिछले दो महीने से, ढाई महीने से कर रहे हैं, जब से लॉकडाउन लागू हुआ है। इस समय में सरकार कुछ ज़्यादा काम कर नहीं पा रही है या फिर जो हमारे नेता राजनेता हैं वो भी आगे बढ़कर नहीं आ रहे हैं, तो आपको इस चीज़ की प्रेरणा कैसे मिली कि लगातार जो ज़रूरतमंद हैं उनकी सेवा की जाए और जिनको भी जिस भी चीज़ की ज़रूरत है, खाद्य सामग्री या आर्थिक मदद आपने पहुंचाया, ये प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
ये प्रेरणा मुझे जो है विरासत में मिली है, मेरे पिताजी से मिले हैं। और मैं देखता था बचपन में मेरे पिताजी जो है कहीं भी गरीब का शादी वगैरह होता था गांव में, तो उनको जो है मतलब कभी गेहूं से या चावल से मदद कर देना, कुछ पैसे से मदद कर देना। बचपन में जब मैं पढ़ाई करता था, मैं देखता था पिताजी जो है इस तरह का काम करते थे। तो शुरुआत प्रेरणा मुझे वहीं से मिली है कि पिताजी जो इस तरह का सेवा कर रहे थे गरीब के, और मैं जब अपने पैर पे हुआ तो लगा कि मैं भी कुछ जो है, और ख़ास करके ये कोरोना काल में लोगों का जो भी मुसीबत बढ़ा, इस मुसीबत को देखते हुए और उनकी जो भी समस्या था, समस्या को देखते हुए मैं पिछले 27 मार्च से मतलब इन लोगों के बीच मैं आ गया। और आने के बाद सभी लोगों का कष्ट देखते हुए सभी को जैसे भी हो अपने तरफ से उनका कष्ट दूर करने के लिए सभी को राशन से, पैसे से या और भी कुछ ज़रूरत पड़े दवाई से सभी लोगों को मैंने मदद करना शुरू किया। मदद जब मैंने शुरू किया तो मुझे लगा कि सिर्फ अपने क्षेत्र में नहीं, अरे bhagalpur ज़िले के विभिन्न क्षेत्र में, चाहे ग्रामीण हो या शहरी क्षेत्र, जहाँ से भी ज़रूरतमंद मुझे याद किया है मैं पहुँचा हूँ और सारे लोगों को अपने तरफ से जहाँ तक ज़रूरत हुआ है मैं सेवा करने के लिए तैयार था।
अ, मैं और भी कुछ सवाल आपसे पूछना चाहूँगा और ख़ास करके मेरे दर्शक आपके बारे में ज़्यादा जानने को इंटरेस्टेड रहेंगे, दिलचस्प दिखेंगे, क्योंकि जिस तरीके से आप पिछले दो महीने से ज़रूरतमंदों की सेवा कर रहे हैं ये किसी से छुपा नहीं है। हर कोई जान रहा है कि अभी हमारे राजनेता, एमपी, विधायक, एमएलए कोई इस संकट की घड़ी में जनता के साथ नहीं है। और ऐसे संकट की घड़ी में चूंकि आप निस्वार्थ भाव से सेवा किए जा रहे हैं, तो मुझे यकीन है कि हमारे जो श्रोता हैं, हमारे जो दर्शक हैं, वो आपके बारे में कुछ और जानना चाहेंगे। तो आप अपने कॉलेज लाइफ या फिर जिस समय से आप समाज सेवा में खुलकर जुड़े हैं, उस समय की कुछ यादें, कुछ बातें बताएं।
जैसे कि मैं समाज सेवा में करीब 2010 से मैं अपने पैर पे खड़ा हुआ, उसी समय से मैं यह समाज सेवा में शुरू हुआ। अपने गांव से मैं यह शुरुआत किया था। बहुत लोग ऐसे ज़रूरतमंद लोग थे कि शादी विवाह में उनको पैसे से मदद करना या और भी किसी चीज़ से ज़रूरत पड़ता था या शारीरिक मदद करना, वो मैं हमेशा उसके लिए तैयार रहता था। सारे लोगों को मैंने मदद करता था, जो भी ज़रूरतमंद आते थे मेरे पास। किसी को मैं आज तक घर से निराश नहीं जाने दिया। मतलब जितने भी हमको लगता है कि करीब करीब सैकड़ों लोग आए होंगे मेरे पास मदद के लिए, मैं उन सारे लोगों को जहाँ तक ज़रूरत था मैंने मदद किया।
जिस तरीके से bhagalpur वासियों ने अपना जनप्रतिनिधि चुना, वोट डालकर जिसे, जिसे भी एमपी बनाया, एमएलए बनाया, मुख्यमंत्री बनाया, वो लोग अभी जनता के बीच में सेवा करने के लिए उपस्थित नहीं हैं। अभी जनता के बीच में आप जैसे ही कुछ समाज सेवी हैं जो जनता की सेवा कर रहे हैं। तो आपको इस ये नहीं लगता कि कहीं ना कहीं आपको राजनीति में आना चाहिए ताकि जनता का मदद आप और भी बड़े स्तर पर कर सकें, खुलकर कर सकें और सरकार भी उसमें आपका साथ दे?
जी नहीं, किसी को सेवा करने के लिए राजनीतिक में आना ये कोई ये बात नहीं कि राजनीतिक में होने के बाद भी किसी का सेवा करें, ये कोई ज़रूरी नहीं है। आम पब्लिक भी, आम आदमी भी लोगों की सेवा कर सकते हैं। ये बहुत लोग अभी ऐसे सेवा करने वाले, ये कोरोना काल में ऐसे बहुत लोग हैं जो कि इस तरह का उदाहरण दिए हुए हैं। अभी तत्काल बहुत लोग इसमें जो है लोगों की सेवा कर रहे हैं, जो कि बिना राजनीतिक पार्टी से है, बिना किसी संस्था से जुड़े हुए हैं, वो सेवा कर रहे हैं। उसमें से मैं भी एक हूँ, मैं भी लोगों की सेवा कर रहा हूँ। इसमें ऐसा कोई बात नहीं कि हम किसी राजनीतिक पार्टी से जुड़े रहें या किसी संस्था से जुड़े रहें तो फिर वो सेवा होगा, ऐसा कोई बात नहीं है। सेवा करने का जज्बा होना चाहिए, दिल से सेवा करने का अंदर से ये प्रेरणा होना चाहिए, बस लोगों की सेवा में जुट गया हूँ।
लॉकडाउन के दौरान पिछले लगभग ढाई महीने से आप चूंकि दिन रात सेवा में लगे हुए हैं, कोई ऐसी घटना या कोई ऐसा दृश्य आपने देखा हो जिसे देखकर आपका दिल दहल गया हो? इतने संकट में या इतने परेशान मजदूर प्रवासी जो आ रहे हैं पैदल, कहीं आपको कोई तो ऐसा मिला होगा जिसे देखने के बाद आपको ऐसा लगा होगा कि यह सरकार पूरी तरीके से निष्क्रिय है?
जी, ऐसा उदाहरण एक नहीं, सैकड़ों उदाहरण मुझे इस दो महीने के दरमियान में मिला। बहुत ऐसे मजदूर को मैंने देखा कि करीब 1200-1400 किलोमीटर पैदल चल के, चूँकि मेरा घर एन एच एट्टी पे है, मैं रात 12 बजे तक उस जगह पे खड़ा रहता हूँ और जितने भी प्रवासी मजदूर वगैरह जो पैदल आते हैं उनका कष्ट देखकर बहुत मतलब तकलीफ़ होता है। मैं उसको रोकता हूँ और रोकने के बाद अपने घर में खाना बनवा के सारे को खाना खिलवा के उस जगह से आगे के लिए कुछ आर्थिक मदद भी करता हूँ, मदद करके आगे आगे के लिए प्रस्थान करता हूँ। वो कष्ट मैंने देखा। और उसके साथ साथ भी bhagalpur के विभिन्न क्षेत्र में, मैं kahalgaon से मुझे फ़ोन आया था एक परिवार से, जब मैं वहाँ गया उस परिवार का जो भी कष्ट मैंने देखा, कष्ट देखने के बाद जो है हमको लगा करीब पाँच से छः दिन हो गया था उस परिवार में कोई खाना नहीं खाया था।
जो लोकल थानेदार थे, एक टाइम का खिचड़ी उसको देते थे। उस खिचड़ी को पाँच या छः परिवार थे वो, समझिए दो पैकेट खिचड़ी में पाँच छः परिवार वो खाते थे। और देखने के बाद इतना रोने लगे, इतना उसको देख के इतना कष्ट हुआ, इतना कष्ट हुआ कि बस पूछिए ही मत, वो मेरा दिल जान रहा है कि मैं क्या उसके लिए किया। तो मैं तत्काल उसको जो है एक महीने का राशन और कुछ आर्थिक मदद भी कर किया और बहुत ही मतलब समझिए कि इतना आशीर्वाद देने लगे मुझे कि अब बोला ही नहीं जा रहा उसके बारे में।
जिस तरीके से आप लगातार निस्वार्थ भाव से जन सेवा कर रहे हैं और लगातार खाद्य सामग्री, राशन या फिर आर्थिक मदद मुहैया करा रहे हैं, अभी दो दिन पहले की एक घटना हुई थी जहां पैसे नहीं होने के कारण परिजनों ने अपने चाचा को घर के आंगन में ही दफना दिया था, दाह संस्कार नहीं कर पाए थे। वहां से भी ये मालूमात हुई थी कि वहां भी आपने जाके आर्थिक मदद की, तो वहां के दृश्य का आप कुछ वर्णन करें ताकि हमारे दर्शक जान सकें कि अभी हमारे समाज में परिस्थिति क्या है।
जब मुझे टीवी चैनल के माध्यम से उसके बारे में पता चला तो मैंने लोग वहाँ का जो इसाक चक थाना प्रभारी को मैंने तत्काल फ़ोन किया। फ़ोन करने के बारे करने के बाद उसके बारे में मैंने पता किया और मैं गया वहाँ पे। थानेदार मुझे मेरे साथ में एसआई को भेजे वहाँ, और जब उस स्थिति में उसका मैं घर देखने के बाद मुझे पता चला कि घर की स्थिति ऐसी थी कि घर में तो एक दाना नहीं था, और बात बाकी घर में कैसे वो रहते तो उस घर में यदि देख लीजिएगा आप लोग तो देखने के बाद पता चलेगा कि ये घर क्या स्थिति में है। तो वो देखने के बाद बहुत मन में तकलीफ़ हुआ, तकलीफ़ होने मतलब इतना ज़्यादा तकलीफ़ हुआ कि क्या उसका कुछ बयान नहीं कर सकते हैं।
विजय यादव जी, आप युवा हैं और देश जब संकट के रास्ते से गुजर रहा हो, देश में जब संकट हो, इतनी भयानक महामारी फैली हुई हो, तब युवाओं का आगे आकर देश के प्रति प्यार दिखाना या जन सेवा करना एक बहुत ही सराहनीय काम है। मैं चाहता हूं आप हमारे देशवासियों के लिए, शहरवासियों के लिए एक संदेश दें, युवाओं को एक संदेश दें ताकि युवा आपसे प्रेरित होकर जन सेवा के लिए आगे आएं।
देखिए, इसमें जो भी सामर्थ्यवान लोग हैं, मैं सभी लोगों से हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूं कि जो भी सामर्थ्यवान लोग हैं, कम से कम अगल बगल अपने आसपास भी लोगों की सेवा करें। जो देखिए ज़रूरतमंद है, यदि सामर्थ्यवान है तो कम से कम प्रत्येक सामर्थ्यवान दस दस लोगों की भी सेवा करेंगे तो कोई भूखा नहीं सोएगा, सारे लोगों को खाना मिलेगा। मैं यही सबसे प्रार्थना करता हूँ, सामर्थ्यवान लोग आगे आके गरीब की सेवा करें। जो तत्काल अभी मजदूरी बंद है, काम धंधे बंद है, यहाँ तक कि प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर के सारे काम बंद है, सारे की वेतन बंद है, इसके वजह से बहुत अभी मिडिल क्लास में भी भुखमरी बहुत ज़्यादा है। उसको देखते हुए सामर्थ्यवान लोगों से मेरी प्रार्थना है कि वो कम से कम दस आदमी को ज़रूर मदद करें। इससे जो है हमारे देश में कोई भूखा नहीं सोएगा।
चलिए, मैं सबसे अंतिम में आप लोगों को बताना चाहता हूं, अपने दर्शकों को बताना चाहता हूं कि जो हमारे युवा समाज सेवी विजय यादव हैं, ये लगातार पिछले ढाई महीने से जन सेवा कर रहे हैं और इनके द्वारा किया गया कार्य काफ़ी सराहनीय है। सुबह शाम रात दिन ये लगे रहते हैं। मैं जानना चाहूँगा विजय यादव जी कि जब आप जन सेवा में लगे रहते हैं, लगातार ढाई महीने से आप व्यस्त हैं, इस दौरान आपके सेहत का ख्याल या फिर आपके खान पान का ख्याल कौन रख रहा है, या फिर आप जन सेवा में अपने सेहत का ख्याल रखना भूल गए हैं?
नहीं, जन सेवा में अपने सेहत का ख्याल तो बिल्कुल भूल गया हूँ। इसमें मेरी पत्नी मुझे बहुत इसमें जो है मेरे सेहत पे ख्याल रखती है और बहुत ज़्यादा मतलब समझिए कि मैं सुबह जो दस बजे निकलता हूँ, मुझे खाना खिला के घर से घर निकालता है, उसके बाद मैं मैं वापस घर नहीं जा पाता हूँ, रात दस बजे ही जाता हूँ, बीच में मैं कहीं खाना नहीं खा पाता हूँ, सिर्फ पानी पे ही चलता हूँ सारा दिन। इसके लिए अब क्या बोलेंगे, इसका मतलब लोगों का कष्ट देख के समझिए कि अपना जो है मैं भूख भूल जाता हूँ कि मुझे जो है खाने की चिंता है, यह मैं कदापि भूल जाता हूँ। घर जाने के बाद पत्नी तो बोलती है कि आप दिन में कुछ खाए नहीं, कहीं नाश्ता कर लीजिए। बोलते अरे यार तुम तुम लोगों का कष्ट देखेगी तो अपना खाना भूल जाएगी। तो इसमें पत्नी का भी मेरा बहुत सहयोग है और इस सहयोग में समझिए कि ये सेवा में वो अपने खाते तक का पैसा निकाल के मुझे दे दिया है लोगों की सेवा करने के लिए।
एकदम सेवा भाव इसी तरीके से होना चाहिए, निस्वार्थ होना चाहिए। जब भी आप किसी को इस अवस्था में देखते हैं कि उसे मदद की आवश्यकता है तो आगे आकर उनकी मदद करनी चाहिए। हमारे साथ अभी bhagalpur के नाथनगर के युवा समाज सेवी विजय यादव थे, जो पिछले ढाई महीने से लगातार ज़रूरतमंदों की मदद कर रहे हैं। आगे आकर समाज में जिसे भी जिस भी चीज़ की ज़रूरत है अपने तरी, अपने तरीके से, अपनी ओर से इस चीज़ को उस चीज़ को पूरा कर रहे हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ऐसे युवा जो समाज के संकट की घड़ी में मददगार बनते हैं, उनका कार्य काफ़ी सराहनीय है। ऐसे युवाओं को हमें सलाम करना चाहिए। इसके साथ ही मैं आपसे अंतिम में यह आग्रह करना चाहता हूं कि कोरोना का काल अभी खत्म नहीं हुआ है, आप सुरक्षात्मक तरीके से अपना ख्याल रखें, मास्क लगाकर चलें। और यदि आप हमारा यह शो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।